गुट इवनिंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई यूटीव चैनल सिक्षा कोचिंग क्लासे इस्टेंट्स, आप सभी को वेट है, अस्टेंट अग्रिकल्चर ओफिसर की फाइनल कॉट ओफ को ले करके, UKSAC का इसका रिजल्ट और कॉट ओफ जारी करेगा, अस्टेंट अ होता जा रहा है, फिर भी हम expected cutoff जानकर के self satisfaction मिल जाता है, खुद को कि हाँ, अगर हम अरे इतने marks हैं, तो हम safe zone में हैं, तो उसको लिकर के मैं ये cutoff बना रहा हूँ, तो देखिए मैं जो cutoff है, उसमें plus minus 2 आप उपर नीचे कर सकते हैं, यानि कि अगर आपके plus 2 या minus 2 उपर हो सकती है, इससे ज्यादा difference नहीं आएगा cutoff में, ठीक है, तो शुरू करते हैं, जनल से, तो जनल में अगर आपके marks 57 plus हैं, 57 plus हैं, plus minus 2 कर सकते हैं, यानि कि फिफ्टी फाइव और 59, यानि कि plus minus 2 उपर नीचे कर सकते हैं, यानि कि plus minus 2 कर सकते हैं, यानि plus 2 या minus 2, तो जनल ही OVC में अगर आपके marks 53 आ रहे हैं, तो आप safe zone में हैं, EWS और OVC का लगवक similar ही रहती है, तो OVC और EWS की जो cutoff है आज पास ही जाएगी, तो यानि 53 के पास आपके marks हैं, तो 53 plus में अगर आपके marks हैं, तो आप safe zone में हैं, अगर SC में आपके marks 50 plus में हैं, तो आप safe zone में हैं, ST म अगर आपके marks 48 plus में है तो आप safe zone में है ये मैंने अभी male candidate की बताई है अब मैं female candidate की बता रहा हूँ journal में अगर आपके marks 52 plus है तो आपके लिए safe zone है EWS और OVC female candidate के लिए उता रहा हूँ कि अगर आपके marks 46 plus है तो आपके safe zone में है और आप freedom fighter है तो आप 42 plus पर है 42 plus में है आपके marks तो आप safe zone में है तो बस जैसा कि मैंने analysis किया मैंने आपके साथ share कर दिया वीडियो में अच्छी लेगी तो लाइक करें चैनल को subscribe करें वीडियो में अच्छी अच्छी लेगी तो लाइक करें